नारायण नारायण दोस्तों, आइए दोस्तों, मैं 11 से 17 फरवरी के बीच जो आपकी राशि है मेष से मीन राशि तक का भविष्यफल लेकर आई हूँ। देखते हैं किसकी नई किस राशि की कार्यों में नई शुरुआत होगी, कौन सी राशि के लोगों का नौकरी बदल सकती है या वो अपने आप ही अपनी दूसरा जॉब ज्वाइन कर सकते हैं, किस राशि के लोग बिजनेस में सक्सेस पा सकते हैं या उनको बिजनेस में संभल कर रहना होगा, कौन सी राशि को एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है। आइए इन्हीं सभी चीज़ों को ध्यान रखते हुए हम लोग चलते हैं मेष राशि की ओर। मेष राशि वालों से कहा जा रहा है, आप दिल की अपेक्षा दिमाग को ज़्यादा तवज्जो दें। That means think from your brains. अपने दिमाग से सोचिए और आपको डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा, नहीं तो आपके इनडिसिप्लिन के कारण आपके अपने ही काम खराब हो जाएंगे। आप यदि बिजनेस में हैं या जॉब में हैं, कहीं भी हैं, एक तो आपको मेहनत पूरी करनी पड़ेगी, दूसरा कोई भी कार्य करें तो आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। लव लाइफ आपकी अच्छी रहने वाली है, whether if you are married और यू हैव एनी पार्टनर। यदि आपके हेल्थ वाइज देखा जाए तो आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, सो प्लीज़ टेक केयर। इसके बाद बारी आती है वृषभ राशि की। वृषभ राशि का कोई भी रुका हुआ काम जो रुका हुआ है वो आगे निकल सकता है, आपके पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। आपसे ये कहा जा रहा है कि आपके सामने ऐसी कोई सिचुएशन आए जिसमें आप घबरा जाते हैं तो आपको पेशेंटली काम करना पड़ेगा और उस चुनौती से घबराने की बजाय उसका सामना कीजिए। Soon there will be no situation to face. Business में जो लोग हैं या जॉब में जो लोग हैं उनको अपने कार्य को पूरे करने के लिए पूरी मेहनत लगा देनी होगी और उनके कार्य पूरे हो जाएंगे तो उनको उनके बॉस से बहुत तारीफ़ मिलने वाली है। परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और प्रेमी प्रेमिका डेटिंग पर जा सकते हैं। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत ज़्यादा टायर्डनेस और स्लीपलेसनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मेडिटेशन कीजिए। मिथुन राशि इस, इस सप्ताह घर में सुधार और रख रखाव संबंधी आप कुछ योजना बनाने वाले हैं। दैट मीन्स इंटीरियर आप में इंटीरियर में आप कुछ चेंजेस लेकर आने वाले हैं। घर में आपकी जिम्मेदारी भी बढ़ जाएगी, पर आप उसको बखूबी निभा लेंगे। आपको गुस्से पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। कहीं ऐसा ना हो आपके गुस्से के कारण आपका बनता हुआ काम बिगड़ जाए। यदि आप शांतिपूर्वक काम लेते हैं तो आपके कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। बिजनेस के तौर पे देखें, यदि जॉब के तौर पर देखते हैं तो यदि कोई महिलाएँ जो कि बिज़नेस में हैं, उन पर काम का दबाव बढ़ने वाला है। कोई भी फैसला सोच समझ कर लीजिए और यदि आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो शायद आपको थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। परिवार और प्रेम संबंध अच्छे बने रहेंगे। हेल्थ में आपकी कोई पुरानी समस्या उठकर सामने आ सकती है, इसलिए किसी भी प्रकार की कोई भी लापरवाही न करें। ठंड जा रही है, ठंड से बचाव करें, खान पान पे ध्यान रखें और ज़रा सा कुछ होते ही डॉक्टर से ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। कर्क राशि, इस सप्ताह परिवार से जुड़े कुछ फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं और यह हो सकता है आपके परिवार के साथ जो गिले शिकवे चल रहे हैं वो भी अब टाइम है कि आप उसमें उनको ठीक कर लीजिए, उन सबके साथ पैचअप कर लीजिए, घर में अच्छा माहौल बन जाएगा। यदि आप आपके ही कारण आपके अपने ही काम रुक सकते हैं, शायद इसलिए क्योंकि आप इम्पेशेंट हो जाएंगे, आप संयम नहीं रख सकेंगे, तो धैर्य से काम लीजिए, आपके सारे कार्य पूरे हो जाएंगे। जॉब में और बिजनेस के जो लोग हैं उन लोगों से कहा जा रहा है, रुपए पैसे के मामले में किसी पर भी ज़्यादा विश्वास मत कीजिए। वैसे आपको आपके स्टाफ का पूरा सहयोग मिलने वाला है। पर और लव देखा जाए तो आपका किसी अपोजिट सेक्स का पर्सन आपको हेल्प करने वाला है। आपकी नज़दीकियां बढ़ भी सकती हैं और बहुत नज़दीक आ सकते हैं। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से वाहन आपको ध्यान से चलाना है, नहीं कोई रिस्क मत लीजिएगा। सिंह राशि के लिए कहा जा रहा है कि आपको कंसंट्रेट करने की बहुत ज़रूरत है। यदि आप कंसंट्रेटली और कॉन्शियसली कोई भी काम करते हैं तो आपका उज्जवल भविष्य नज़र आ रहा है। किसी पर ज़्यादा भरोसा भरोसा मत कीजिए। अपनी जो प्लानिंग आप कर रहे हैं किसी से शेयर मत कीजिए, क्योंकि अपने प्लान्स आपने किसी से शेयर कर लिए तो ज़रूर उस पर रोक लग जाएगी। और सबसे बड़ी बात, अपने खर्चों पर कंट्रोल कीजिए। यदि आप बिजनेस और जॉब में हैं तो कुछ गलतफहमियां आपको मुश्किल में डाल सकती हैं। फाइनेंसेस में भी आपको बहुत अधिक सावधान रहना ज़रूरी है और जो भी पेपर्स हैं उनको संभाल कर रखिए। आपके फैमिली में आपके स्पाउस के साथ रिलेशंस अच्छे रहेंगे और यदि आप किसी से शादी करना चाहते हैं तो आपकी फैमिली आपको उस चीज़ के लिए हाँ कर देगी। बहुत अधिक बिज़ी रहने के कारण आपको थकान हो सकती है, तो आराम कीजिए। कन्या राशि का ये वीक बहुत अधिक बिज़ी जाने वाला है। आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करनी बहुत ज़रूरी है। आपके घर में कोई भी मांगलिक कार्य हो सकता है, पर फाइनेंस को संभाल कर रखिए। प्लान करके काम करेंगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और इस वीक में आप घूमने फिरने जा सकते हैं, पर उसमें आप अपने आप को कंट्रोल में रखकर टाइम यूटिलाइज कर लीजिएगा, क्योंकि आपने बहुत अधिक समय घूमने फिरने में लगा दिया तो आपके जॉब में, आपके बच्चों के साथ या आपके किसी भी कार्य में कोई भी समस्या आकर खड़ी हो सकती है। मीन्स टाइम को मैनेज ठीक से कीजिए। व्यवसाय में यदि आप हैं तो आपको कामयाबी मिलने की पूरी संभावना है, और यदि आप जॉब में हैं तो आपके ऑफिस का माहौल शांतिपूर्ण रहने वाला है। हस्बैंड वाइफ के बीच में अच्छा तनाव की स्थिति बन सकती है। हो, हाँ, हो सकता है आप जैसे घूमने फिरने निकल गए अपने दोस्तों के साथ तो हस्बैंड वाइफ के बीच में तनाव की स्थिति बन सकती है। फिर भी आपके मित्र या आपके कोई रिलेटिव्स हाँ, आपके इस वातावरण को सामान्य करेंगे। तुला राशि, इस सप्ताह आपका आत्मविश्वास और मनोबल बनाए रखें। दैट मीन्स आपको कहीं से कुछ ऐसा मिलने वाला है कि आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस आप लूज़ करने लगेंगे, तो आपके सामने ऐसी कोई भी सिचुएशन आती है तो उससे उससे बचने के लिए आपको खुद पर कॉन्फिडेंस बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। आलसी और लापरवाही बनते हैं तो आपके कार्य पूर्ण होने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। आपको खुद पर भरोसा रखना बहुत ज़रूरी है। यदि आप पीसफुली रहेंगे तो सारे समस्या के हल नज़र निकल आएंगे। और आपका यदि कोई व्यवसाय है, यदि आप नौकरी पेशा हैं तो आपका जॉब चेंज हो सकता है। और आप यदि व्यवसाय में हैं तो अपने मातहत पर नज़र रखिए, वो हो सकता है आपके साथ कोई धोखाधड़ी कर दे। फैमिली लाइफ अच्छी रहने वाली है। और प्रेम संबंध में you have to respect the feelings of each other. वृश्चिक राशि, आपको अपनी का डेली जो रूटीन आपका चल रहा है, आपको you should bring some change in that. आपको उसमें कुछ चेंजेस लाने बहुत ज़रूरी हैं। कोई यात्रा की प्लानिंग भी हो सकती है, तो आप इस कारण आपको खुशी महसूस होगी। इस सप्ताह में यदि आप पैसों का लेन देन कर रहे हैं तो आपका पैसा फंस भी सकता है। मीन्स टेक केयर, सारे पेपर वर्क अच्छे से करने के बाद ही उसी प्रकार का लेन देन कीजिएगा। व्यवसाय में है तो आपको कागजी कार्यवाही जो भी करते हैं उसमें you have to be very much careful. अच्छे से देख समझकर, पढ़ लिख कर, किसी को दिखाकर समझाकर ही कोई सिग्नेचर्स कीजिएगा। और यदि आप जॉब में हैं तो सरकार मतलब आपको जॉब में आपको थोड़ी सी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। युवाओं को कहीं नौकरी मिलने की संभावना है। परिवार में टेंशन हो सकता है। यदि कुछ भी टेंशन होता है आपकी फैमिली में तो आप बैठकर मामले को सुलझा लें। ऐसा ना हो कि लड़ाई कर कर और एक एक इधर मुँह करके बैठ जाए, एक उधर मुँह करके बैठ जाए, ऐसा मत कीजिएगा। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से यदि आपने खान पान में ध्यान नहीं रखा तो आपको गैस की प्रॉब्लम या कोई पेट दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है। धनु राशि बहुत ही व्यस्ततापूर्ण तथा लाभकारी सप्ताह है। आप अवश्य ही सफलता मिलने वाली है। आप घर के रखरखाव और साज सज्जा पर भी ध्यान देने वाले हैं। आपके जो पारिवारिक संबंध या दोस्तों से संबंध या जो भी संबंध है उनमें कोई खटाई पड़ सकती है, तो इसलिए पॉजिटिविटी बनाए रखें। किसी के कहने को ज़्यादा नेगेटिवली मत लें। फाइनेंशियल ध्यान रखना होगा। आप यदि कोई बिजनेसमैन हैं तो कुछ भी अनुबंध, कुछ भी सिग्नेचर करने से पहले अच्छे से सब कुछ देखभाल कर चेक कर लें या किसी से करवा भी सकते हैं। और यदि आप जॉब में हैं तो ऑफिस का माहौल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। घर में सुख शांति का माहौल रहेगा। मित्रों के साथ मेलजोल रखना आपसी संबंधों में परेशानियां उत्पन्न कर सकता है, तो इसलिए अपने मित्रों के साथ उतना ही मेलजोल रखिए कि वो आपकी फैमिली लाइफ को डिस्टर्ब ना करें। अधिक मेहनत की वजह से थकान और कमज़ोरी हो सकती है, इसलिए प्लीज़ टेक रेस्ट। मकर राशि, एक ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात होने वाली है जो आपको प्रसन्नता देने वाला है और जो आपके अंदर एक पॉजिटिविटी को इंक्रीज़ करेगा और आपके प्रॉब्लम जिस चीज़ में, जिस मुद्दे पर आप अटके हुए हैं उसमें वो आपको सलाह भी दे सकता है। अपने बजट को ध्यान में रख कर खर्चा कीजिए, कहीं आप फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में ना आ जाएं। यदि आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होने की कोशिश करेंगे तो आपके जो नज़दीकी संबंध हैं उसमें खटाई पड़ सकती है। किसी उचित व्यक्ति की सलाह लेकर ही कोई भी कार्य कीजिए। आप यदि बिजनेस में हैं तो आपको अपनी कार्य प्रणाली में चेंज लाना बहुत ज़रूरी है। और यदि आप नौकरी पेशा हैं तो आपको बेहतरीन तरीके से अपने कार्यों को पूर्ण करना चाहिए। आपके हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस अच्छे रहने वाले हैं। थोड़े बहुत तनाव शायद हो सकता है, पर समय रहते स्थिति संभल जाएगी। अपने हेल्थ को बिल्कुल भी लापरवाही न बरतें, छोटी मोटी परेशानियां बनी रहेंगी। कुंभ राशि, कुंभ राशि आपको अपना जो एटीट्यूड है वो पॉजिटिव रखना होगा। ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी करते जा रहे हैं ऐसा नहीं चलेगा। यदि आप पॉजिटिवली बिहेव करते हैं तो आपकी समस्याओं के समाधान मिलने में बहुत आसानी हो जाएगी। और आप है ना दूसरों के मामले में इंटरफेयर ना करें तो ही अच्छा है। ऐसा यदि करते हैं तो लोगों के बीच में आपकी छवि बहुत ख़राब होने के पूरे चांसेस हैं। किसी गलत काम के लिए किसी का सहारा ना लें। व्यावसायिक गतिविधियों में थकान रहेगी, पॉजिटिव परिणाम तो मिलेंगे ही। बिजनेस में आपका वर्कलोड ज़्यादा होने के कारण आप बहुत ज़्यादा थक जाएंगे, बट आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। तो अपने व्यवसाय का आगे बढ़ाने के लिए नई योजनाएं कीजिए। हस्बैंड वाइफ में यदि कोई आपका पिछले समय से कोई विवादित मामला चल रहा है तो उसका सॉल्यूशन निकल आएगा और आपका समय खुशनुमा हो जाएगा। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो खांसी जुकाम जैसी हल्की फुल्की मौसमी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हमारी आखिरी राशि मीन राशि, इनके लिए मैं तो यही कहूँगी कि आपको इस वीक में कुछ ऐसे लोगों से मिलने का अवसर मिलेगा जो आपके लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। यदि संपत्ति का कोई विवाद चल रहा है तो वो आपको उसमें हेल्प करेंगे और इससे आपको मेंटल टेंशन दूर होगा। किसी भी प्रकार की लापरवाही मत कीजिए और निर्णय लेने में जल्दी मत कीजिएगा। जैसे कि आपके कोई दोस्त यदि आपकी हेल्प कर रहे हैं तो डोंट डिसाइड इमीडिएटली, सोच समझ कर यदि आप निर्णय लेते हैं तो आपका अच्छा रिजल्ट्स रहेंगे। यदि आप बिजनेस में हैं तो थोड़ी दिक्कत आने का दिख रहा है और यदि नौकरी में हैं तो आपके ऊपर कार्यभार बढ़ने बढ़ सकता है, तो थोड़ा पेशेंटली आप बिहेव कीजिएगा और कुछ समय पारिवारिक सदस्यों के साथ गुजारना आपको बहुत ज़रूरी है, तभी आप आपके परिवार में क्या चल रहा है इसको जान सकेंगे और तालमेल बिठा सकेंगे। हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू में बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें, नियमित रूप से व्यायाम कीजिए और योग कीजिए और मेरे इस वीडियो को बार-बार देखते रहिए। मैं हर बार वीकली लेकर आती हूँ, इसको देखिए, लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। Okay friends, see you soon, bye.